और चले इस वक्त की बड़ी खबर के औरों कर लेते हैं, इस वक्त की बड़ी खबर दिली से आपको बता रहे हैं, EWS आरक्षन पर सुप्रीम कोट की महर लग गई है, जो यहां 10% आरक्षन बरकरार रखा गया है, 5 में से 3 जज पक्ष में है सामन वर्ग के गरीमों को 10% आरक् को बरकरार रखा गया है, EWS कोटे में आरक्षन पिछले काफी समय से चर्चा का विशय बना हुआ था, आपको बता दे कि सुप्रीम कोट की समधान पीट ने आज आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानि कि EWS को 10% आरक्षन दिये जानी को वर्ध बताया है, समधान के मताब हुई और 3 जज उसके पक्ष में है, कि इंद्र सरकार ने 2019 में 130 समधान संचोधन वध्यार के जरिये आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को सिक्षा और नौकरी में 10% आरक्षन देने की वैवस्ता समधान का उलंगर नहीं, EWS आरक्षन कोटे की वैधता को चुनौती देने व समधान के मूल धाचिक और लंगर किया है, क्या मोधी सरकार ने सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को आरक्षन देकर जो अन्य लोगों के साथ आगे बढ़ने का मौका दिया है, वो गलत है, सरकार का कहना था कि इस कदम में कुछ गलत नहीं है, सुप्र 2019 को सही माना, सुप्रीम कोट में से मोधी सरकार की बड़ी जीत माना जो रहा है, दरसल केंडर सरकार ने संवधान में संचोधन का सामान वर्ग के आर्थिक रूप से कमजूर लोगों के लिए 10% आरक्षन का प्राउधान किया था, आरक्षन का प्राउधान करने वाले 103 दे संवधान चंचोधन को सुप्रीम कोट में चुनोती दी गई थी, पांच जजो की बैच में से तीन जजो, जस्टिस दिनेश माहिश्वरी, बेलातरवेदी और जेवी पादिवाला ने EWS आरक्षन के समर्तन में फैसला सुनाया है